तो hello guys, welcome back to the channel, welcome back to my video. So आज हम लोग Pulsar n160 को अच्छे से रिव्यू करेंगे कि क्या ये बाइक ट्रैवलिंग के लिए बेस्ट रहेगी कि नहीं, क्या pulsar n160 को एज ए ट्रैवलिंग बाइक हम लोग मान सकते हैं या नहीं मान सकते। तो आज हम लोग अच्छे से पूरा इसको कंक्लूजन करने वाले हैं इस वीडियो में। सो, हम लोग इसको बताने वाले हैं कि क्या है pulsar n160 हम लोग एज्यूम कर सकते हैं क्या ये ट्रिप ट्रैवलिंग बाइक है कि नहीं, या ये ट्रिप के लिए बेस्ट है कि नहीं। तो हम लोग एज ए इसको एज्यूम करते हैं। तो अगर इसमें क्या क्या फीचर्स होनी चाहिए एक ट्रैवलिंग बाइक में, वो हम लोग इसके बारे में बताने वाले हैं। सो, पहले बात करते हैं कि अगर हम लोग बाइक अगर कोई ट्रैवलिंग बाइक मान रहे हैं किसी को, या फिर ट्रैवलिंग बाइक एज्यूम कर रहे हैं कि हमें ट्रैवलिंग बाइक लेनी है और उसमें क्या क्या फीचर्स होने चाहिए। तो एक ट्रैवलिंग बाइक में क्या क्या फीचर्स होते हैं, जैसे उसकी बिग कैपेसिटी वाली टैंक होती है, ठीक है, अच्छी खासा उसका माइलेज होता है, पावर डिलीवरी अच्छी होती है, बॉडी डायमेंशन अच्छे होते हैं, एरोडायनेमिक्स अच्छा होता है उसका, सीट कंफर्ट अच्छा होता है, और कह सकते हैं कि आ, जो कह सकते हैं लुक वाइज और थोड़ी अच्छी हो, ठीक है। तो सारे हम लोग की पॉइंट्स में देखेंगे क्या ये बाइक उस की पॉइंट्स में आ रही है कि नहीं, क्या उस बाइक ट्रैवलिंग बाइक के लिए सूटेबल है कि नहीं। तो पहले बात करते हैं सब चीज़ें पे कि क्या भाई इसका माइलेज कैसा है, क्या टैंक कैपेसिटी है। तो इसकी टैंक कैपेसिटी देखी जाए तो फोर्टीन लीटर्स का टैंक मिलता है। सो एक देखा जाए एज ए ट्रैवलिंग बाइक में मिनिमम मिनिमम ज़्यादातर सिक्सटीन या सेवनटीन किलोमीटर में सेवनटीन लीटर्स का टैंक होता है। तो फोर्टीन का, का भी है तब भी कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये ट्रैवलिंग बाइक में कह सकते हैं, क्योंकि जो एज ए अदर बाइक्स आती हैं जैसे ट्रैवलिंग में जैसे कि आती है एक्सपल्स आती है और कह सकते हैं सुजुकी विस्ट्रोम आती है, और जैसे बी एम डब्ल्यू की कुछ बाइक्स आती हैं ट्रैवलिंग में, उन सब में यही सिक्सटीन सेवनटीन लीटर्स का ही टैंक प्रोवाइड किया जाता है। तो फोर्टीन लीटर्स का टैंक सफिशेंट है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो चौदह लीटर का टैंक है, बहुत अच्छा है, ठीक है। एक समझो एक फुल टैंक में एटलीस्ट आठ सौ पाँच सौ छः सौ किलोमीटर के अबव जाएगा ये, ठीक है, जैसे भी चलाओ, ठीक है। तो इसका अच्छा खासा फुल टैंक कैपेसिटी माइलेज भी है, ठीक है। और बात करते हैं सीट कंफर्ट की, तो pulsar n160 की सीट जो कह सकते हैं सेक्शन एरिया है काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है, क्योंकि जो पिलन भी अगर साथ में आपको घूमता है कोई तो उसके लिए भी अच्छा एरिया मिल जाता है। जैसे कुछ स्पोर्ट्स बाइक हैं जिनको काफ़ी ज़्यादा पावर मिलता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी पावर डिलीवरी है उनकी, बट उसमें क्या है पिलन का जो सीट है ना बिल्कुल आके बराबर है, बहुत कम है, तो वो पिलन के साथ हंड्रेड या टू हंड्रेड ही ट्रैवल कर सकते हैं, उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। मैंने पिलन के साथ सत्रह सौ किलोमीटर ट्रैवल खुद किया है, मैंने यहाँ से ट्रैवल किया था आ, कह सकते हैं जयपुर तक, जयपुर से बहुत आगे किया था, तो एटलीस्ट सत्रह सौ किलोमीटर का ट्रैवल किया था। और जो कह सकते हैं कि मेरे साथ पिलन था, मैं भी पिलन थोड़ी देर के लिए राइड वाइड किया, फिर मैंने भी पीछे बैठ के ट्रैवलिंग की है, तो अच्छा लगता है, इसमें कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं है। सीट कंफर्ट अच्छा है, एटलीस्ट टू हंड्रेड किलोमीटर तक आपको कोई पेन नहीं होने वाला है बैक में, तो ये इसका प्लस पॉइंट है कि सीट कंफर्ट अच्छा है, ठीक है। सीट इतना ज़्यादा हार्श नहीं है। हाँ ये है कि थोड़ा सा अगर आप इस पर कुछ और एक्स्ट्रा जैसे कुशन लगा लो या पैडिंग लगा लो तो बहुत कंफर्ट हो जाएगी, ठीक है, बट एटलीस्ट इतना ज़्यादा हार्ड सीट नहीं है। राइडर के लिए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जो आपके फुटरेस्ट भी बहुत अच्छे से होल्ड आ जाते हैं, क्योंकि इसमें कट है जिस तरीके से है, तो आपके जो फुटलेस थाइज है वो आराम से इधर आ जाएंगी, ये इधर आ जाएगा। बॉडी आप आराम से हल्की सी थोड़ी टिल्ट करके बैठो तो आपको यहाँ पे कवर मिलेगा, जो ये इधर ये दिया गया है ना, इस पर आपकी पूरी जो बैक है ना वो रेस्ट करेगी, तो ये चीज़ अच्छी है इसमें। तो मुझे अब धीरे धीरे बाइक चलाते चलाते ये सब चीज़ें पता चल रही कि आपकी बैक इस पर रेस्ट भी कर सकती है, अगर आप थोड़ा लीन हो जाओ तो आपकी जो बैक है ना इस पर रेस्ट करेगी।
तो इसमें ये चीज़ें बड़ी अच्छी से मेंशन की गई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ अच्छी लगी मुझे इसमें। और दूसरी बात करें कि इसका पावर डिलीवरी और कैसा क्या है, तो पावर डिलीवरी और पावर पावर कंजम्पशन कैसा है, तो इसका पावर डिलीवरी अच्छा है नो डाउट। अगर आप ऑफ रोडिंग या फिर कहीं कह सकते हैं कि आप थोड़ा अपहिल में चला रहे हैं तो आपका सेकंड गियर में भी अच्छा काम चल जाएगा, फर्स्ट गियर को आपको नीड नहीं लगेगा। और मैं भी अभी ऑफ रोडिंग कर रहा हूँ और मैं भी ऑफ रोड रोड आती है तो मैं सेकंड गियर अब डाउन कर लेता हूँ, कभी भी फर्स्ट गियर डाउन करना ही नहीं पड़ा। आइदर बहुत ज़्यादा ही गड्ढा आ गया या बहुत ज़्यादा स्लिपरी एरिया आ गया तो मैं फर्स्ट गियर में आ जाता हूँ। आइदर मुझे फर्स्ट गियर तो बहुत कम ही डालना पड़ता है राइड करते समय, तो इसमें ये अच्छा है कि पावर डिलीवरी अच्छी है। और अगर ज़्यादा ऑफ रोडिंग या ऑफ रोडिंग होगी तो एटलीस्ट फर्स्ट गियर का यूज़ करना पड़ जाएगा, ठीक है। तो पावर डिलीवरी अच्छी है और ज़्यादा नहीं, अच्छा मतलब कह सकते हैं इतनी ज़्यादा हाई नहीं है, इतनी ज़्यादा लो नहीं है, मिड में है, तो अच्छी है कह सकते हैं, ठीक है। और बात करें इसका कि इसका बॉडी डिज़ाइन कैसा है, तो इसका वेट भी अच्छा है, आराम से 160 170 के जी का वेट है इसका, तो ज़्यादा हैवी नहीं लगती है। ऑफ रोडिंग में ज़्यादा देर अगर करोगे तो हैंडल में भी ज़्यादा पेन when नहीं होता है हाथों में, क्योंकि इसका थोड़ा जो डिज़ाइन है इतना ज़्यादा रफ नहीं है राइडिंग का, नॉर्मल डिज़ाइन है, तो उसके कारण हम लोग आराम से इसके साथ राइड कर सकते हैं। और थर्ड बात करें इसका, कह सकते हैं कि लाइट और कैसे क्या है इसकी, जो लाइट सकते हैं विजिबिलिटी कैसी नाइट की, अगर हम लोग नाइट में पर्पज़ के लिए इसको ड्राइव कर रहे हैं तो नाइट विजिबिलिटी इनफ है। अगर आप कोई और एक्स्ट्रा लाइट लगवाना चाह रहे हो मार्केट से तो वो भी इसमें आराम से इजीली फिट हो जाते हैं, क्योंकि इधर साइड में जो ये दिए हैं ना लेग गार्ड दिए हैं, जैसे कि इधर इंजन गार्ड दिया गया ये, तो इस पर आप आराम से लगवा सकते हो। बट मुझे अभी तक कोई नीड नहीं हुई। मैं अगर ट्रैवल करता भी हूँ अक्सर रात वात में तो मुझे इसका जो जो कह सकते हैं ना, जो इसका लाइट है इतना ज़्यादा मेरे लिए सफिशेंट रहता है कि इसकी विजिबिलिटी अच्छी खासी हो जाती है, मुझे रोड काफ़ी क्लियर दिखाई पड़ती है। तो लाइट नाइट के लिए भी अच्छी राइडिंग के लिए। और इसका कह सकते हैं जो मीटर कंसोल है वो भी अच्छा लगता है, क्योंकि इसमें जब सब कुछ अच्छे से मेंशन किया गया है। और बात करें इसकी ब्रेकिंग की, तो ब्रेकिंग बहुत अच्छी है, dual abs के साथ आपको ये पूरा सेटअप मिलता है, तो dual abs अच्छा वर्क करता है। स्लिपरी एरिया पे अगर बाइक को ज़्यादा तेज़ से अगर ब्रेक हिट करते हो तो हो सकता है कि आपकी बाइक थोड़ी स्लिप करे, क्योंकि ये बाइक स्किड कर जाती है अगर आप ज़्यादा तेज़ से ब्रेकिंग करते हो, क्योंकि इसका जो पीछे का जो आ, जो टायर सेक्शन है वो उसमें क्या करता है, वो ज़्यादा थोड़ा सा स्लिपरी ज़्यादा है, क्योंकि इसका बाइक स्लिपरी नहीं कह सकते हैं कि टायर का जिस तरीके से इसका किया गया ना, तो ऐसे ही रोड पे नहीं स्लिप करता, अगर मड एरिया है तो उस पर स्लिप कर जाता है, क्योंकि टायर अच्छे से ग्रिप नहीं बना पाता है इसका। अगर इसका टायर चेंज करा दोगे, ऑफ रोडिंग वाला कोई अच्छा सा टायर लगा दोगे तो नो डाउट कि अच्छे से ग्रिप बना लेगी, ठीक है। तो ये चीज़ मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कोई नहीं बताएगा कि भाई ये अभी बाइक अगर कीचड़ में लेके जाओगे तो थोड़ा बहुत स्किड करती है, ठीक है। तो मुझे खुद का एक्सपीरियंस पता चला है, जब मैंने विलेज में ऑफ रोडिंग की, वहाँ पे पानी बहुत सारा मिला, कीचड़ मिला, मैंने हल्की से ब्रेक हिट की पीछे की तो बाइक थोड़ी सी हल्के से स्किड हुई। बहुत ज़्यादा हैवी बाइक है नहीं तो आराम से आप कंट्रोल भी कर सकते हो, ठीक है। और पाँचवीं बात करें इसकी तो कह सकते हैं इसका लुक वाइज देखें तो बाइक अच्छी है, ठीक है। पेंट क्वालिटी भी बुरी नहीं है बाइक, अभी तक मेरे पास एक साल होने जा रहा है इस बाइक को, और मैं थोड़ा बहुत क्लीन करता हूँ। इस टाइम पे रेनी सीजन चल रहा है तो भाई मड बहुत ज़्यादा मिल रहा है, और कह सकते हैं कि आ, इतनी ज़्यादा क्लीन नहीं हो पाती, फिर भी मैं थोड़ा बहुत मैं क्लीन रखता हूँ अपने हिसाब से जितना कर पाता हूँ, क्योंकि इधर जो एरिया लगता है थोड़ा सा ऑफ रोडिंग वाला ज़्यादा एरिया लग जाता है, इस कारण थोड़ी सी बाइक जल्दी गंदी हो जाती है। बट फिर भी मैं इतना ज़्यादा मेंटेन रखता हूँ उस बाइक को, तो क्लीन करता रहता हूँ। तो क्लीन करने में भी इतने ज़्यादा कोई मेस नहीं है कि आपको इतने ऐसे ऐसे पार्ट्स हैं जिनको क्लीन करने में आपको दिक्कत। सिंपल है क्लीन में, आप नॉर्मल घर पर भी कर सकते हो, नॉर्मल कोई सॉफ्ट सा क्लॉथ लेके शैम्पू के साथ आराम से इसको धुल सकते हो और आपकी बाइक धुलने में बहुत ईजी रहेगी, ठीक है। तो ज़्यादा एरिया भी नहीं लेती, ईजी है। और बात करें इसको ट्रैवलिंग के लिए, जो भाई लोग ऑफिस पर्पज़ के लिए देख रहे हैं या फिर डेली उनका अप एंड डाउन हो रहा है, तो उनके लिए भाई मैं बता दूं कि मैं अपने कॉलेज के लिए, कि भाई मैं इसको अपने कॉलेज के लिए लिया था, तो मेरा कॉलेज समथिंग वन साइड से फोर्टी सेवन किलोमीटर पड़ता है और कभी कभी मेरा कॉलेज जाना हो जाता है हफ्ते में दो तीन बार, ठीक है। तो मैं इसको एटलीस्ट जब अप एंड डाउन करता हूँ तो एटलीस्ट एटी किलोमीटर्स का अप एंड डाउन हो जाता है मेरा। एट्टी का समझ लो कि नाइन्टी नाइन्टी तो अबव जाता है, ठीक है। तो अच्छा खासा मतलब मुझे अच्छा लगता है, पावर डिलीवरी अच्छी लगती है, कोई ज़्यादा इतना ज़्यादा बैक में पेन नहीं होता है, थकावट से भी नहीं लगती कि हाँ इतना ज़्यादा ट्रैवलिंग कर ली तो मैं डेली थक जाऊँ, नहीं लगता है, क्योंकि बाइक अच्छी है, कंफर्ट अच्छा है, सस्पेंशन अच्छे से सेटअप किए गए हैं, जो रियर सस्पेंशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो इस तरीके से लगता नहीं कि मतलब इतना ज़्यादा है, क्योंकि इसका सस्पेंशन आप देखो तो इतना ज़्यादा कोई ज़्यादा रफ नहीं किया। अगर आप इस पर बैठ के अगर सस्पेंशन आप थोड़ा सा करोगे भी ना, अगर थोड़ा डाउन में ज़्यादा तो ज़्यादा कंफर्ट लगता है, इतना ज़्यादा कोई रफ नहीं लगता है। तो अगर जो भाई लोग इसको देखना चाह रहे हैं ऑफिस पर्पज़ के लिए या फिर डेली पर्पज़ के लिए अप एंड डाउन करना चाहते हैं फोर्टी थर्टी किलोमीटर्स का, तो उनके लिए बेस्ट चॉइस है भाई। पावर अच्छी दे रही है, लुक अच्छा दे रहा है और कह सकते हैं माइलेज इसका हमेशा फोर्टी के अबव जाता ही है। मैंने जो अभी रिसेंटली माइलेज किया था, आ, कह सकते हैं फोर्टी सिक्स किलोमीटर का, वो मैंने किया था एक सौ दस की अबव स्पीड पे, तो मुझे मिला था थर्टी फाइव थर्टी फोर का माइलेज। क्यों? क्योंकि भाई इस टाइम पे मेरी नई नई सर्विस हुई थी, बाइक थर्ड सर्विस हुई थी, और कह सकते हैं कि मैंने बहुत तेज़ रश ड्राइविंग की थी उस दिन, और मैं लेट हो रहा था कॉलेज के लिए, इसलिए मैंने थोड़ा सा तेज़ भगाया और हंड्रेड के अबव माइलेज पे उसको निकाला। अगर आप एटलीस्ट सेवेंटी या सिक्सटी के अंदर स्पीड में चलोगे तो आपका माइलेज फोर्टी फाइव के अबव जाएगा, क्योंकि ये मैं खुद के अंदाजे से निकाला हूँ। उस दिन मैंने इसलिए निकाला क्योंकि मैंने चाह रहा था कि फोर्टी इसका माइलेज हंड्रेड किलोमीटर की स्पीड के ऊपर निकले, इसलिए मैंने निकाला। सेफ राइड किया और सेफ राइड आप भी करो बाइक के साथ, ठीक है। मैं भी यही कहूँगा भाई, वीडियो से यही रहेगा कि आप लोगों के लिए एक अच्छा सा आ, कह सकते हैं नॉलेज के लिए वीडियो बनाऊँ, कोई मिस गाइड नहीं करूँगा किसी को। तो यही रहेगा इस बाइक का कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है अगर ट्रैवलिंग के लिए देखना चाह रहे हो, और एक मिड प्राइस में वन लाख फिफ्टी अप्रॉक्स नहीं वन लाख सिक्सटी की आ रही है इस टाइम पे, तो वन लाख सिक्सटी के अंदर एक अच्छी चॉइस है, लुक वाइज अच्छा है, पावर अच्छा है, सीट कंफर्ट भी अच्छा है और टैंक कैपेसिटी फोर्टी लीटर्स का, तो सफिशियंट है यार। फोर्टी किलोमीटर का अगर फोर्टी का भी माइलेज आप रख लो तो अच्छा खासा देगी, मतलब फोर्टी के दबाव देती है यार। मतलब बता रहा हूँ कि अगर फोर्टी का माइलेज भी आप रख लो इस बाइक का, तब भी आपका अच्छा खासा माइलेज देगी, फोर्टीन लीटर्स का टैंक है, ठीक है। तो एटलीस्ट आप लॉन्ग ट्रैवल करोगे तो बाइक भी दब नहीं तोड़ती है, अच्छा खासा है, इंजन भी पावरफुल दिया गया है, तो लगता नहीं कि हाँ बाइक अभी तुम तोड़ देगी, इतना ज़्यादा चला लिया तो बाइक को रेस्ट देना चाहिए। बट हाँ एटलीस्ट मैं भी कहूँगा किसी बाइक, कोई भी बाइक हो तो दो सौ तीन सौ किलोमीटर के बाद थोड़ा बहुत ब्रेक देना चाहिए। इंजन है, मशीन है, चलते चलते हर चीज़ गर्म हो जाती है, तो वो तो है। लोगों को, कुछ लोगों को भी थोड़ा थोड़ा हीट भी फील हो रहा है, जो जो नई बाइक्स आ रही है ई ट्वेंटी वाली पल्सर n160, उनमें कुछ लोगों को हीट ज़्यादा फील हो रही है। भाई मुझे कमेंट कर रहे हैं लोग, पूछ रहे हैं कि भाई उनकी बाइक ज़्यादा हीट हो रही है, क्या कर सकते हैं उसके लिए। तो मैं तो यही कहूँगा कि एटलीस्ट अगर आपकी फर्स्ट नहीं, अभी फर्स्ट सर्विस से पहले आप उसको Seven hundred eighteen hundred R P M के ऊपर ना ले जाओ सेवेंटी एट्टी की स्पीड के ऊपर ना ले जाओ, क्योंकि इसका जो आरपीएम मीटर होता है वो सेट होने में थोड़ा टाइम लगता है। इंजन थोड़ा सा स्मूथ होने में टाइम लगता है फ़र्स्ट सर्विस के बाद इंजन स्मूथ हो जाता है तो एटलीस्ट थोड़ा सा ब्रेक लो फ़र्स्ट सर्विस के बाद ही स्पीड को बाइक भगाओ, ठीक है तो उससे इंजन अच्छा परफॉर्म करेगा, आपको माइलेज अच्छा मिलेगा और इंजन कम हीट करेगा। सो गाइस यही था इसका वीडियो और कंक्लूजन मेरा यही रहेगा कि ये बाइक मैं ट्रैवलिंग पर्पज़ के लिए चूज़ कर सकता हूँ तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल ओके भाई, बाइक बेस्ट रहेगी ट्रैवलिंग के लिए। और बाइक बहुत अच्छी आती है ट्रैवलिंग कंपेरिजन में, बट मैं इसको बताना चाहता हूँ कि ये बाइक भी अच्छी है ट्रैवलिंग के लिए, अगर आप देखना चाहते हो एज ए ट्रैवलिंग बाइक इसको मैं अपनी तरफ से ओके बोलूँगा, क्योंकि ये ट्रैवलिंग बाइक कह सकते हैं आप इसको, क्योंकि मैंने भी इसको ट्रैवलिंग पर्पज़ से ही लिया तो मैं भी कह सकता हूँ कि ट्रैवलिंग पर्पज़ के लिए ओके बाइक है, ठीक है। तो बाकी बातें मैंने सब कंक्लूजन करी। किसी भाई लोग को कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, कुछ भी बाइक रिलेटेड पूछना हो तो मेरे इंस्टा पे यहाँ पे आप डीएम कर सकते हो, नॉर्मल सबको रिप्लाई मिल जाता है, डीएम करके आप क्वेश्चन जो भी बाइक का चाहते हो पूछना चाहते हो पूछ सकते हो, ठीक है। और यही रहा आज का वीडियो, वो वीडियो आपको अच्छा लगा तो भाई वीडियो लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। जल्दी मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। That's our video, thanks for watching, see you in next video.